देखिए, आज के इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं सेवनटीन्थ सेंचुरी के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोएट John Donne की बायोग्राफी को। इस वीडियो में हम लोग इनकी बायोग्राफी और इनके वर्क्स को अच्छी तरह से समझेंगे। हर एक चीज को मैं आप लोगों को क्लियर करता हुआ चलूंगा, क्योंकि इनकी बायोग्राफी से भी क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। तो हमें कोई भी लेक्चर को इसलिए देखना है ताकि हम अपने एग्जाम को क्रैक कर सकें, ठीक है। तो हर एक चीज को हम लोग डिस्कस करते करेंगे। आज शुरू करते हैं इनकी बायोग्राफी को। सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं इनके बॉर्न डेट के बारे में। देखिए, इनका जन्म जो हुआ था वो 22 जनवरी 1572 को हुआ था। 22 जनवरी 1572 को इनका जन्म हुआ था और कहां पर? लंदन, इंग्लैंड में इनका जन्म हुआ था। जब हम किसी भी राइटर को पढ़ते हैं तो हम हमें पता होना चाहिए ये कौन से देश से बिलोंग करते हैं, मतलब कि ये ब्रिटिश राइटर हैं, क्योंकि जब हम वर्ल्ड लिटरेचर को पढ़ते हैं तो वहां पर अलग-अलग देशों के राइटर्स होते हैं। तो John Donne जो थे ये एक ब्रिटिश राइटर थे। इन ये बिलोंग करते थे कहां से? एक रोमन कैथोलिक फैमिली से ये बिलोंग करते थे। और उस समय पर जब इनका जन्म हुआ था, जो ये रोमन कैथोलिक, अ, रिलीजन था, एक तरह से इसको इलीगल माना जाता था इंग्लैंड के अंदर। अब बात करते हैं इनके पेरेंट्स की। हमारे राइटर John Donne जो हैं, इनके फादर का नाम भी John Donne ही था। लेकिन आप लोगों को पता होगा कि जब, जब पिता का और बेटे का नाम एक ही होता है तो ये क्या लगा देते हैं, जैसे अपने नाम के पीछे इन्होंने सीनियर लगा लिया। इसका मतलब है John Donne सीनियर इनके फादर थे। अगर हम बात करें John Donne की मदर की, तो इनका नाम था एलिजाबेथ हेवुड। और इनको जो सिबलिंग्स थे, हमारे राइटर्स जो John Donne हैं उनके सिबलिंग्स थे वो 6 थे, और हमारे जो राइटर हैं वो तीसरे नंबर पर आते हैं। बात करते हैं इनके फादर John Donne के बारे में। देखिए, John Donne सीनियर जब भी मैं यहां पर बताऊं आपको तो मतलब इनके फादर के बारे में बात हो रही है। इनके फादर की डेथ 1576 में हो गई थी, जब हमारे राइटर John Donne जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ 4 साल के थे। कितने साल के थे? 4 साल के थे। तो सारी की सारी जिम्मेदारी बच्चा पालने की किसके ऊपर आ गई? एलिजाबेथ हेवुड के ऊपर आ गई थी। एलिजाबेथ हेवुड कौन थी, अब ये जान लीजिए आप। एलिजाबेथ हेवुड जो थी वो डॉटर थी जॉन हेवुड की। और जॉन हेवुड कौन थे? ये एक फेमस प्लेराइट थे, ठीक है। ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है, क्योंकि देखिए ये ऐसी फैमिली से बिलोंग करती थी एलिजाबेथ हेवुड जो लिटरेचर में इंटरेस्ट रखते थे लोग। ऐसे ही इनके जो थॉमस मूर थे, जिनकी ये ग्रांड नीस थी, ये भी एक बहुत बड़े राइटर रहे हैं। इन्होंने तो यूटोपिया ही लिखा है। जिन लोगों को यूटोपिया के बारे में नहीं पता वो लोग यूट्यूब पर जाकर सर्च कर सकते हैं या फिर गूगल पर सर्च कर सकते हैं। एक बहुत ही फेमस वर्क है, आप लोगों को डेफिनेटली उसके बारे में पता होगा।
अब जो एलिजाबेथ हेवुड है वो कैपेबल नहीं थी अपने बच्चों का पालन पोषण करने के लिए। अब जो इनके फादर हैं, John Donne के फादर की डेथ कब हुई थी, मैंने पिछली स्लाइड पर आपको बताया है कि इनके फादर की डेथ चार साल के थे जब 1576 में हो गई थी। तो इनकी मदर एलिजाबेथ हेवुड ने क्या किया, दोबारा से एक बार शादी कर ली और किसके साथ, डॉक्टर जॉन के साथ शादी कर ली। अब डॉक्टर जॉन जो थे ये पहले से ही शादीशुदा थे, लेकिन इनकी वाइफ भी जो है एक्सपायर हो गई थी, वो मर गई थी। लेकिन इनके जो है तीन बच्चे थे अपने। इनके जो एलिजाबेथ हेवुड हैं उनको एक बेटा था और डॉक्टर जॉन को तीन बच्चे थे। पंद्रह सौ तिरासी की बात करते हैं, जब हमारे पोएट जो हैं सिर्फ 11 इयर्स के थे, तो इन्होंने अपनी स्टडी, स्टडी को हार्ट हॉल में स्टार्ट किया, जिसको आज हम जानते हैं किसके नाम से, हार्टफोर्ड कॉलेज ऑक्सफोर्ड के नाम से आज हम जानते हैं। तो यहां पर इन्होंने तीन साल तक स्टडी की, तीन साल तक यहां पर इन्होंने बहुत ही मेहनत से स्टडी की। इसके बाद इन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज में एडमिशन ले लिया और वहां पर इन्होंने अनदर थ्री ईयर्स तक क्या की, स्टडी की। लेकिन किसी भी इंस्टीट्यूट से, चाहे वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी हो या फिर यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज हो, कहीं से भी इन्हें क्या नहीं मिली, डिग्री नहीं मिली। क्यों नहीं मिली? क्योंकि ये कैथोलिक रिलीजन से बिलोंग करते थे और जो भी बंदा, अ, ग्रेजुएशन करता है तो उन्हें ओथ ऑफ सुप्रीमेसी लेना जरूरी था डिग्री लेने से पहले। यदि वो ओथ ऑफ सुप्रीमेसी को नहीं लेते थे तो उन्हें डिग्री नहीं दी जाती थी। अब आप सोच रहे होंगे कि ये ओथ ऑफ सुप्रीमेसी क्या है, आइए मैं आपको ओथ ऑफ सुप्रीमेसी बता देता हूं। देखिए, ओथ ऑफ सुप्रीमेसी ये है, जब कोई भी बंदा कैथोलिक रिलीजन से बिलोंग करता था तो उसके लिए जरूरी था कि वो किसी भी राजा या रानी को, इंग्लैंड में जो राजा क्वीन या किंग होते हैं उनको सुप्रीम, अ, गवर्नर मानेगा। किसका सुप्रीम गवर्नर मानेगा? चर्च ऑफ इंग्लैंड का। तो ये शपथ लेनी होती थी ओथ ऑफ सुप्रीमेसी में। तो ये शपथ लेने के लिए हमारे पोएट John Donne ने मना कर दिया था, जिसकी वजह से इन्हें कोई भी डिग्री नहीं दी गई थी और जो ये शपथ नहीं लेता था उसके ऊपर राजद्रोह का केस भी चलाया जाता था। देखिए, ये ओथ ऑफ सुप्रीमेसी इंपोज किसने की थी, लागू किसने की थी? तो ये इंपोज की थी किंग हेनरी एट्थ ने इंपोज की थी। किसके तहत? द एक्ट ऑफ सुप्रीमेसी 1534 के फोर के तहत इसको लागू किया था। लेकिन इनकी बेटी जो थी क्वीन, अ, मैरी फर्स्ट, इन्हें, इन्होंने आकर इसको हटा दिया था, पूरी तरह से खारिज कर दिया था। लेकिन जब क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट थ्रोन पर आई, फिर एक एक्ट ऑफ सुप्रीमेसी आया था कब, 1559 में, तो एलिजाबेथ फर्स्ट ने इसको एक बार फिर से लागू कर दिया उन सभी बच्चों के लिए जो स्टडी कर रहे थे यूनिवर्सिटीज में, जो डिग्री लेंगे तो उन्हें ओथ ऑफ सुप्रीमेसी लेनी ही पड़ेगी। और इस बार उन्होंने लागू कर दिया इसे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के लिए भी, जो एमपी लोग होते हैं उनके लिए भी ये ओथ ऑफ सुप्रीमेसी जरूरी कर दी।
अब जो हमारे पोएट John Donne हैं वो लगभग 25 साल के हो चुके थे, तो उन्हें ऐसा लगा कि उन्हें अपना करियर स्टार्ट कर देना चाहिए। तो लगभग पंद्रह सौ सत्तानवे के आसपास की बात है, तो इन्हें अपॉइंट कर लिया गया चीफ सेक्रेटरी। कहां पर? Chief secretary the lord keeper of the great seal sir Thomas Egerton के यहां पर, सर थॉमस इजर्टन के यहां पर इन्हें लॉर्ड कीपर की पोस्ट पर रख लिया गया था। जहां पर ये काम करते थे John Donne, वहीं पर इन्हें प्यार हो गया किसके साथ? इजर्टन की नीस के साथ, जिनका नाम था एन मूर। और इन्हीं के साथ इन्होंने सोलह सौ एक में चोरी छुपे से शादी कर ली। देखिए, यदि कोई भी नौकर अपने मालिक की बेटी के साथ शादी करने की कोशिश करेगा तो डेफिनेटली उसका मालिक रेडी तो होगा नहीं, तो इसीलिए इन्होंने ये शादी, अ, चोरी छुपे कर ली थी सोलह सौ एक में। जब ये शादी के बारे में इजर्टन को और, अ, एन मूर के फादर जॉर्ज मूर को पता चला तो इन्होंने क्या किया, इस शादी को नहीं माना और इस शादी की वजह से जो डॉन, John Donne का करियर था वो पूरी तरह से बर्बाद हो गया। John Donne को जेल में डाल दिया गया, फ्लीट प्रिजन के अंदर इन्हें बंद कर दिया गया था। और इनकी शादी कराई थी एक प्रीस्ट ने जिसका नाम था सैमुअल ब्रूक, उसको भी जेल में बंद कर दिया गया था। लेकिन कुछ समय के बाद ही John Donne को रिलीज कर दिया गया जेल से और इनकी शादी को भी वैलिड करार दे दिया गया। I hope यहां तक की सारी इंफॉर्मेशन आप लोगों को समझ में आ रही है। अब बात करते हैं सोलह सौ दो की। सोलह सौ दो में हमारे पोएट जो हैं John Donne, इन्हें एमपी बना दिया गया, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बना गया, बना दिया गया। लेकिन जिस पोस्ट पे ये, अ, मतलब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की जिस पोस्ट पे ये अपॉइंट किए गए थे, ये पोस्ट क्या थी, इस पे कोई भी पेमेंट नहीं मिलता था, कोई सैलरी नहीं मिलती थी, कोई भी किसी भी तरह का पे आउट नहीं मिलता था। क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट की, देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट यहां से पॉइंट हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट की जो डेथ हुई थी वो सोलह सौ तीन में हुई थी, जो बात आप अच्छी तरह से जानते हैं। उसके बाद इंग्लैंड की गद्दी पर कौन आए थे? किंग जेम्स आए थे। लेकिन यहां पर तो सिक्स्थ लिखा हुआ है, जिनको हम नाम जानते हैं उनका तो किंग जेम्स फर्स्ट है। अब ये चीज आप ध्यान रखना है, जो इंग्लैंड में किंग जेम्स फर्स्ट बनकर आए थे वही किंग जेम्स सिक्स थे। कहां के? स्कॉटलैंड के। स्कॉटलैंड की अगर हम बात करते हैं तो ये वहां पर किंग जेम्स सिक्स थे और इंग्लैंड में जब इनको राजा बनाया गया तो किंग जेम्स फर्स्ट ये इंग्लैंड के थे। इन्होंने सोलह सौ दस और ग्यारह में कुछ एंटी कैथोलिक वर्क्स लिखे, जैसे pseudo, uh, martyr and Ignatius, uh, his conclave. इन्होंने दो ऐसे वर्क थे जो एंटी कैथोलिक वर्क्स थे इनके।
1614 की बात करते हैं तो एक बार फिर से इनको एमपी बनाया गया था। और जो किंग जेम्स फर्स्ट थे, देखिए यहां पर आप फर्स्ट कर लीजिए, किंग जेम्स फर्स्ट थे, बहुत ही ज्यादा खुश थे John Donne के वर्क से। जिस तरह से John Donne वर्क करते थे उससे किंग जेम्स फर्स्ट जो है वो बहुत ही खुश हुए थे। 1615 में देखिए John Donne, हमारे पोएट John Donne जो है, इन्हें प्रीस्ट, ये प्रीस्ट बन गए थे in the church of England, England के एक चर्च में। तो कब प्रीस्ट बने थे? 1615 में ये प्रीस्ट बने थे। हर एक चीज जो जो मैं यहां पर अंडरलाइन करता जा रहा हूं आप लोगों को ध्यान रखनी है, ये सारे पॉइंट्स इनको नोट डाउन कर लीजिए या फिर आप स्क्रीनशॉट इनका ले सकते हैं, क्योंकि एग्जाम में इसी तरह की इंफॉर्मेशन आप लोगों से पूछी जाती है। अब इनकी वाइफ एन मूर जिनका नाम था, उनकी शादी को 16 साल हो चुके थे। इनकी शादी के 16 साल में इन्होंने 12 बच्चों को जन्म दिया था। देखिए लगभग जितनी इनकी लाइफ थी, मैरिड लाइफ थी, वो प्रेगनेंसी के दौरान ही गुजरी, क्योंकि 16 साल में 12 बच्चों को जन्म देना बड़ी बात थी। और इनकी वाइफ एन मूर की जो डेथ हो गई थी वो 15 अगस्त 1617 को हो गई थी। इनकी डेथ जो एन मूर है वो 15 अगस्त 1607 को हो गई थी, 5 days after giving birth to their twelfth child, जब इन्होंने 12वें बच्चे को जन्म दिया था, a still born baby. Still born का मतलब यहां पर आप लोगों को पता नहीं हो तो मैं आप लोगों को बता देता हूं, एक ऐसा बच्चा जो जन्म के दौरान ही जिसकी डेथ हो, हुई होती है, वो पहले से ही मरा हुआ पैदा होता है। तो ऐसा बच्चा इनका बारहवां था जिसके गम में शायद ये एन मूर जो थी उसका गम नहीं सहन कर पाई। एक बच्चा और ऐसा था, पहले ही इनका दो तीन बच्चों की इनकी डेथ हो चुकी थी, तो एन मूर इस बार इसे सहन नहीं कर पाई और उनकी खुद की डेथ भी हो गई। हमारे पोएट John Donne जो हैं उनको बहुत गहरा सदमा पहुंचा। उनको इस गहरे सदमे की वजह से उन्होंने डिसाइड किया कि वो अब कभी भी जिंदगी में किसी भी लड़की से शादी नहीं करेंगे। और इस सदमे को, इस लव एंड लॉस को उन्होंने दिखाया है अपनी एक होली सोनेट 17 के अंदर। उन्होंने दिखाया है कि उन्होंने क्या खोया है। एन मूर के बारे में उन्होंने बात की है। अब बात करते हैं 1621 की। देखिए John Donne को डीएन ऑफ सेंट पाउल 1621 में बना दिया गया था। अब जिस पोस्ट पर ये John Donne को अपॉइंट किया गया था ये एक हाईली पेड पोजीशन थी, किसमें? चर्च ऑफ इंग्लैंड के अंदर। इस पोजीशन पर John Donne कब तक रहे? 1631 तक रहे, तब तक इनकी डेथ नहीं हो गई थी। अपनी डेथ तक ही ये उस पोस्ट पर रहे थे। अगर हम बात करें John Donne की अर्ली पोएम्स की कि ये किस तरह की पोएम्स पोएट्री को लिखते थे, तो इनकी पोएट्री में हमें देखने के लिए मिलेगा a development of knowledge of English society. तो इन्होंने बात की थी a developed knowledge of English society की, और ये बात करते थे, क्रिटिसाइज करते थे किस चीज को, जो भी गलत चीजें, जो भी प्रॉब्लम्स थी, गलत चीजें हो रही थी इंग्लैंड के अंदर, उन सभी को क्रिटिसाइज करते थे। सच एज करप्शन, इन्होंने करप्शन को क्रिटिसाइज किया था। ऐसे ही कई मुद्दे थे इंग्लैंड के अंदर जो चल रहे थे करप्शन के अलावा, जिन्होंने और जिन्हें John Donne ने क्या किया था, क्रिटिसाइज किया था। अगर हम अर्ली पोएम, अ, करियर की बात करें John Donne के, तो ये स्टार्टिंग में इरोटिक पोएट्री को लिखा करते थे। स्पेशली इनकी एलिजीज की हम बात करें तो एलिजीज का इस्तेमाल इन्होंने किया था। अपने वर्क्स के अंदर इन्होंने अनकन्वेंशनल मेटाफोर्स का इस्तेमाल किया। अब ये अनकन्वेंशनल मेटाफोर का इस्तेमाल क्या होता है, देखिए मेटाफोर आप लोग जानते होंगे, ये एक फिगर ऑफ स्पीच है जिसमें दो डिफरेंट ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन किया जाता है। और अनकन्वेंशनल मेटाफोर किसे कहते हैं, इसमें भी कंपैरिजन किया जाता है लेकिन बहुत ही ज्यादा डेप्थ में जाकर। इसको हम कंसीट के नाम से भी जानते हैं। तो John Donne जो है कंसीट का इस्तेमाल करने के लिए जाने जाते थे। अब मैं आप लोगों को बता देता हूं कैसे। देखिए, एक फ्ली मान लीजिए, एक मक्खी मान लीजिए या फिर एक मच्छर मान लीजिए, उन्होंने एक फीमेल को जाकर काट लिया, ठीक है। एक मच्छर या मक्खी ने किसको जाकर काट लिया, एक फीमेल को जाकर काट लिया। अब इसी फ्ली ने जाकर काट लिया एक किसको, मेल को जाकर काट लिया, ठीक है, मेल को जाकर भी इसने काट लिया। तो John Donne का मानना यह था कि इस फीमेल का ब्लड भी इस फ्ली के अंदर चला गया और इस मेल का ब्लड भी इस फ्ली के अंदर चला गया। तो इन दोनों ने क्या कर लिया, सेक्स कर लिया। इस तरह का कंपैरिजन किया जाता है कंसीड में। कुछ ऐसी चीजें कंपेयर की जाती हैं जो बियॉन्ड द वर्ल्ड हो, जो इस संसार में एग्जिस्ट नहीं करती, उसे हम अनकन्वेंशनल मेटाफोर या फिर कंसीट के नाम से जानते हैं। डन की जो पोइट्री थी स्टार्टिंग में उन्होंने पब्लिश नहीं कराई थी, वो नहीं चाहते थे उनकी कोई भी पोएम पब्लिश हो, लेकिन इनकी जो मैन्यूस्क्रिप्ट थे, जो भी इनकी मैन्यूस्क्रिप्ट फॉर्म में थी, ये बहुत फेमस हो गई, ये वाइडली बिल्कुल फैलती चली गई। जब स्टार्टिंग में ये बहुत ही बोल्ड तरीके से लिखते थे, लेकिन बाद में इनकी इलनेस की वजह से, इनकी फाइनेंशियल प्रॉब्लम की वजह से और इनके कुछ फ्रेंड्स की डेथ हो गई थी, तो इनके जो नेचर है उसमें थोड़ी सी नरमी आई। तो उन्होंने उसी नरमी का इस्तेमाल किया अपनी पोइट्री के अंदर भी। तो इन्होंने राइटिंग के दौरान कैसी चीजें इस्तेमाल की, फिर ये और किसी को क्रिटिसाइज नहीं करते थे, फिर ये अलग तरीके की चीजें लिखने लग गए। और इनके वर्क्स के अंदर जो ये चेंज आया था, ये 1611 में एक वर्क में अच्छी तरह से देखा जा सकता है जिसका नाम है an anatomy of the world. इस वर्क के अंदर इस चेंज को अच्छी तरह से देखा जा सकता है जो इनकी इलनेस के बाद, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स के बाद या फिर इनके फ्रेंड्स की, अ, डेथ के बाद जो इनके नेचर में बदलाव आए थे, उन बदलाव को an anatomy of the world work में देखा जा सकता है। यही ग्लूमीनेस मतलब निराशा जो है John Donne की बढ़ती ही जा रही थी और इन्होंने अपने वर्क्स के अंदर फिर और बदलाव किए। इन्होंने अपने वर्क्स की थीम को और बदल दिया। जब ये एंग्लिकन चर्च को फॉलो करने लगे थे तो ये कैसे वर्क्स लिखने लगे, रिलीजियस वर्क लिखने लगे, ये सरमन्स को लिखने लगे और इनके सरमन्स जो है ना वो बहुत ही ज्यादा फेमस होते चले गए, जिनकी वजह से John Donne जो है और भी ज्यादा फेमस हो गए थे। अब बात करते हैं इनकी लाइफ के आखिरी फेज में जब John Donne धीरे धीरे अपनी मृत्यु की तरफ बढ़ रहे थे तो इन्होंने डेथ को भी चैलेंज करना स्टार्ट कर दिया और इनके चैलेंज को देखा जा सकता है इनकी एक होली सोनेट के अंदर, होली सोनेट 10 के अंदर देखा जा सकता है, जिसका नाम है डेथ बी नॉट प्राउड। वो कहते हैं कि डेथ तुम अपने आप पर ज्यादा घमंड ना करो। तो ये डेथ को भी चैलेंज करने लग गए। देखिए समय समय पर John Donne के वर्क्स जो थे उनकी थीम जो है वो बदलती चली गई। इनके वर्क्स की बात करें तो इनके वर्क वर्क्स को बहुत ही ज्यादा क्रिटिसाइज किया गया था। स्पेशली अगर हम बात करें तो इनके मेटाफिजिकल फॉर्म को, जो ये कंपैरिजन करते थे, जो कंसीट का इस्तेमाल ये करते थे अपने वर्क्स के अंदर, उनको बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया गया था। और जो John Donne है इनको prominent member of the metaphysical poet माना जाता था। देखिए मेटाफिजिकल पोएट्स तो बहुत जाते ज्यादा हैं, कई सारे मेटाफिजिकल पोएट्स आप लोगों को देखने के लिए मिलेंगे, लेकिन प्रोमिनेंट अगर राइटर की बात आपसे एग्जाम में पूछी जाए मेटाफिजिकल पोएट्री के, तो ये John Donne ही है। और ये मेटाफिजिकल पोएट्स जो है, जो एग्जाम में ये चीज पूछी जाती है आप लोगों से कि मेटाफिजिकल पोएट्स जो है ये एक फ्रेज है और किसने कोइन किया है, सैमुअल जॉनसन ने इसको फ्रेज किया है। कब? 1781 में इन्होंने इस फ्रेज को कोइन किया था। इसके अलावा ड्राइडन ने भी इनके ऊपर एक कमेंट किया था कि ही अफेक्ट्स Metaphysics, इस तरह का कमेंट ड्राइडन ने किया था। अब कंसीट जो John Donne इस्तेमाल किया करते थे अपने वर्क्स में, ये दो तरह का होता है। कंसीट कितने तरह का होता है? दो तरह का होता है। एक तो मेटाफिजिकल कंसीट जिसका इस्तेमाल हमारे पायट John Donne करते थे, इसके अलावा पेट्रार्कन कंसीट। अब जो पेट्रार्कन कंसीट होता है ये कैसा होता है, देखिए मैं इन दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस आपको बता देता हूं। जो पेट्रार्कन कंसीट होता है उसमें कंपैरिजन किया जाता है, लेकिन ऐसा कंपैरिजन किया जाता है जो हम और जिसके एग्जाम्पल हमें अपनी इस दुनिया में मिल सकते हैं, इस संसार में हमें मिल सकते हैं। लेकिन मेटाफिजिकल कंसीट की बात करें तो उसमें एक डेप्थ अनकन्वेंशनल मेटाफोर का इस्तेमाल होता है, ऐसे एग्जाम्पल्स का इस्तेमाल उसमें किया जाता है जो बियॉन्ड द वर्ल्ड होते हैं, बियॉन्ड दिस फिजिकल वर्ल्ड होते हैं, तो उसे हम मेटाफिजिकल कंसीट कहते हैं। इसका इस्तेमाल John Donne अपनी पोएट्री में भरपूर किया करते थे। अगर इसका हमें एग्जाम्पल देखना है मेटाफिजिकल कंसीट का, तो इनका एक वर्क है द कैनोनाइजेशन। ये वर्क मैंने आप लोगों को पढ़ाया है, ठीक है। और इसके अंदर एक फीनिक्स रिडल होती है, एक बर्ड होती है जो मरने के बाद एक बार फिर से रिस्टोर हो जाती है। तो ऐसे ही John Donne कहते हैं दो लवर भी होते हैं। दो लवर कैसे होते हैं, वो आपस में इतना प्यार करते हैं कि मरने के बाद वो एक ही शरीर में समा जाएंगे, मेल और फीमेल का एक ही शरीर बन जाएगा, उन्हें किसी चीज की जरूरत नहीं होगी। तो ऐसा कैनोनाइजेशन में कहा गया है John Donne के द्वारा, तो कंसीट का इस्तेमाल वहां पर किया है। एक और पोएम है जिसमें बहुत ही बेहतरीन तरीके से John Donne ने कंसीट का इस्तेमाल किया है, वो है ए वैलिडिक्शन फॉरबिडिंग मॉर्निंग के अंदर।
क्योंकि इन्होंने इस पोएम के अंदर कंपास का इस्तेमाल किया है। कंपास को लेकर एग्जाम्पल दिया है कि कंपास के आपने देखा होगा कि दो इस तरह से लेग्स होते हैं और आकर ऊपर एक ही डंडा होता है, तो दो चीजें हैं लेकिन वो क्या हो रही हैं, एक ही बन रही हैं आकर। तो इस तरह के इस्तेमाल को हम मेटाफिजिकल कंसीट कहते हैं। अब जो John Donne के वर्क्स हैं उनके अंदर हमें विटी देखने के लिए मिलती है, बहुत ही इंटेलेक्चुअल चीजें देखने के लिए मिलती हैं। John Donne कंसीट के अलावा पैराडॉक्स और पंच का अच्छी तरह से भरपूर तरह से इस्तेमाल करते थे अपने वर्क्स के अंदर। हर एक चीज आप लोगों को बहुत ही अच्छी तरह से ध्यान रखनी है। अब बेन जॉनसन ने एक कमेंट किया था इनके ऊपर जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को ध्यान रखना है। Donne for not keeping of accent deserve hanging, ये कहा था बेन जॉनसन ने। और डन की जो डेथ हो गई थी वो कब हुई थी, 31 मार्च 1631 को John Donne की डेथ हो गई थी। और इनको बरीड मतलब कि दफनाया गया, गया था कहां पर, ओल्ड सेंट पॉल्स कैथेड्रल में। ओल्ड सेंट पॉल्स जो थे वहां पर इनको दफनाया गया था, इस चर्च के अंदर दफना गया, दफनाया गया था। देखिए इनके वर्क्स की बात करें, जो इनका एक कलेक्शन आया था पोएम्स नाम से, वो कब आया था, 1633 में आया था। तो John Donne के जो वर्क्स थे ज्यादातर इनकी डेथ के बाद ही पब्लिश कराए गए थे, क्योंकि ये जीते जीते नहीं चाहते थे कि इनके वर्क्स पब्लिश हों। लेकिन इनके साथ में जो है कुछ वर्क्स पब्लिश हुए थे, लेकिन जो फेमस और अच्छे वर्क हैं इनकी डेथ के बाद पब्लिश हुए थे 1633 में, इनकी डेथ के 2 साल बाद। आई होप ये बायोग्राफी और इनके वर्क्स की डिटेल आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आई है। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।